आजकल जिस प्रॉब्लम को लेकर मेरी यूटूब और फेस्बुक फैमिली परेशान है ना वो है चाया, जाया, मेलाजमा, पिंग्मेंटेशन, हाइपर पिंग्मेंटेशन वो काले निशान जो स्कीन के अंदर तक चले जाते हैं कुछ भी लगा लेकिन निशानों पर कोई फार्क नहीं पड़ता, हाई केमिकल, फामुला, क्रीम, सीरम अप्लिकेशन से वक्ती तो ये निशान फेड हो जाते हैं, रीमूव हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही इन केमिकल अप्लिकेशन का इस्तमाल हम छोड़ देते हैं, क्रीम का एक च्छोट देते हैं तो वो वापस आ जाते हैं और दुबारा गहरे हो जाते हैं पहले से जादा हुचेट साइड एफ़क्ट की बात की जायो तो बहुत जाँधा हैं तो आज मैं आप सब के लिए बहुत ही पावरफुल क्रीम लेकर आई हूँ बगएर किसी केमिकल के घर की चीजों से बहुत ही असान तरीके से इस क्रीम के इस्तमाल से आपकी चाहियें ग्रैजुली फेंट होना स्टार्ट होंगी और कभी वापस नहीं आएंगी स्कीन आपकी गलो करेगे डाक स्पॉर्ट किसी भी तरह की हो जितने भी पुराने हो एकनी के निशान हो पिमपल के निशान हो मुकमल गायब हो जाएंगे उमर से पहले जो अस्तार चेहरे पर नसराना स्राट हो जाते हैं वो भी फिक्स होंगे आल इन वन आप इस स्क्रीन को कह सकते हैं तो चलिए देखते हैं इस स्क्रीन को किन चीजों से और कैसे त्यार किया जाता है अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो बता दूँ मैं हूँ शमाइला और यह है शमाइला ग्लैम यूटूब एंड फेस्बुक चैनल जहां मैं अपने सब्सक्राइबर और फॉलोवर के डिमांड पर डेली एक वीडियो अप्लोड करती हूँ जो होती है स्कीन के हेकर और हेल्थ केर के मुतलिक अगर आप भी हमारे फैमिली का हिस्सा बना चाहते हैं तो सिफ नीचे रड बटन सब्सक्राइब और फॉलो करें हमारे फैमिली का हिस्सा बन जाएं तो आज मैं आप से शेक कर रही हूँ बहुत ही इफेक्टिव होने वाली है क्रीम तो सबसे पहले ले लीजिए दो अदद लीमू लीमू आपके येलो होने चाहिए और इनका चिलका भी बारीग होना चाहिए लीमू में पाये जाता है बहुत सारा वेटमन सी ऐसेडिक एसेट एंटाइ ऑक्सिडंट स्किन लाइटनिंग प्रोपरटीज जो आपकी स्कीन में गहराई में जाकर तमाम डाग दबों को खतम करने के खासियत रखता है तो इन दो लीमू को बारीग टुक्डों में काट पीजिए और इन टुक्डों को पैन में डालीजिए और साथ में एड़ कर दीजिए एक कप अरके गुलाब रोस वाटर हलकी आपका रोस वाटर जो है वो बिल्कुल खुश को जाएगा और हमारे चिलके ठीक से तयार नहीं होंगे तो कम से कम आपने 15 मिनट तक बिल्कुल हलकी आँच परी से रखना है तो यहां आप देख सकते हैं लीमू के चिलके जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो गए है रेड़ी दो चमच अलोवेरा जेल अलोवेरा जेल यहां पर आपको सूथिंग प्रॉपर्टिस प्रॉवाइड करता है आप फ्रेश अलोवेरा जेल भी यूज कर सकते हैं नेक्स ले लीजिए एक चमच कॉन फ्लॉर यानि मकई का स्टार्श अजसानी से आपको मिल जाएगा एवन स चालक ना हांच आपके बिल्कुल हलकी होनी चाहिए पांच मिनट के बाद तकरीबन आपका टेक्स्चिर ऐसा बन जाएगा यह आप देख सकते हैं जब आपको लगे कि आपने क्रीम का बन गया है तो आपने फ्लेम को करना है और इसे कनवर्ट करना है एक बाउल में अब इ सिंपल इसमें एक चमच लेमन जूस पी एड़ कर सकती है लेकिन लेमन जूस एड़ करने के बाद आपकी क्रीम के शेल्फ लाइफ यानि के जादा दिन तक महफूस नहीं रख सकेंगे इसलिए मैं यहां यूज कर रही हूं विटामन सी सीरम अब इसे मिक्स कर लीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए वाव ब्यूटिफूल कितना जबदस इस क्रीम का टेक्श्चर है ना जितनी खुबसूरत यह क्रीम है इतना ही जबदस और पावरफुर इसका काम है तो हमारी होम मेड मलाजमा रिमूविंग क्रीम तयार है यह क्रीम आपकी जिद्दी चाहि यह गहरी चाहिया डाक चाहिया इवन हार किसम का पुराना डाक स्पॉर्ट और दबे खतम करने की पावर रखती है जी हां सुबह और रात में जहरे कोचे से दो लीजिए और ट्राइ कर लीजिए देन आप यह क्रीम अपलाई कर लीजिए और हलका सा मसाज करके इस क्रीम को अपनी स्किन में अब्सॉर्फ कर लीजिए जजब कर लीजिए अगर आप दिन में पांच बार मूद होती है नमाज पढ़ती है तो आप हर नमाज के वज़ों के बाद भी एक क्रीम अप्लाई कर सकते हैं अगैन अगैन कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि यह 100% प्योर और और गैनिक है बैस रजल्स के लिए अगर आपकी गहरी बहुत जादा है चाहिए तो आप कम से कम तीन मात तक तो जरूर इस्तमाल करें अदवाइस जब आपको लगे कि आपकी स्किन फ्रेश हो गई है आपको मतलूबा नतायच मिल गए है तो बस आप छोड़ सकती है करके बताइए जर नौ वीडियो को लाइक कर लीजिए अगर आपके फैमली और फ्रेंड्स और में किसी कोई स्क्रीम की जूरत है तो शेयर भी कर दीजिए अगर अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे रट बटन दबाएं और चैनल को सब्सक्र के साथ अपना ख्याल रखेगा अपने इस चैनल का भी